बड़ी अनोखी है माँ पूर्णागिरि धाम की कहानी और गाथा। पौराणिक आख्यान के अनुसार दक्ष प्रजापति की कन्या के रूप में कालिका का जन्म हुआ। शिव जी से विवाह होने के उपरांत तपस्या की। एक बार जब इंद्रदेव की सभा में दक्ष प्रजापति आए तो शिव शिव स्वयं में रमे यानी तपस्या में लीन थे और उन्हें अभिवादन न कर पाए। दक्ष प्रजापति के आत्मसम्मान को इससे इतनी चोट लगी कि इस घटना को वो कभी भूल ना पाए। तदनंतर दक्ष प्रजापति ने जब विशाल यज्ञ का आयोजन किया तो पूर्व ग्रह से ग्रस्त हो भगवान भोलेनाथ को निमंत्रण ही नहीं दिया। माता कालिका यानी सती अकेले ही भगवान शिव से आज्ञा ले मैके आई। पितुग्रह और अपने पति के लिए आसन न देख आहत हो गई और उनकी बहनों ने भी उपहास किया। पिता ने तो स्वागत ही ना किया, केवल माँ से दुलार मिला। मैके में शिव के अपमान को सहन न कर दक्ष पुत्री ने यज्ञ कुंड में स्वयं को समर्पित कर दिया। इसी कारण कालिका को सती के रूप में जाना गया। शिव इस घटना से इतने क्रोधित हो गए कि उन्होंने अपनी जटा को नोच पत्थर पर पटक दिया। इस जटा से वीरभद्र गण की उत्पत्ति हुई, जिसने दक्ष की गर्दन को तलवार से काट दी और यज्ञ स्थल को छिन्न भिन्न कर दिया। पूरे यज्ञ का विध्वंस हो गया। समस्त लोक में हाहाकार मच गया। देवों ने शिव की स्तुति की तो उन्होंने दक्ष के धड़ पर एक बकरे का सर रख इसे जीवित कर दिया। अपनी प्राण प्रिय का अग्निदाह शरीर देख वह शिव विरह में व्याकुल हो गए। शिव के कष्ट को कोई समझ ना सका। या यज्ञ कुंड से अपनी अर्धांगिनी के पार्थिव शरीर को लेकर शिव चारों दिशाओं में भ्रमण करने लगे। आकाश, पाताल, जंगल, पर्वत में भटके विलाप करते हुए तांडव करने लगे। तीनों लोक ये देखकर कांप उठे। हाहाकार को देख देवताओं ने भगवान विष्णु से शिव को शांत करने की प्रार्थना की। शिव शांत ना हुए तो समूची सृष्टि काल के काल में समा जाएगी। विष्णु ने देवताओं की प्रार्थना स्वीकार की। तब सती मोह के मुक्ति को प्रदान करने के लिए विष्णु ने सुदर्शन चक्र से सती के पार्थिव शरीर के टुकड़े टुकड़े कर दिए और ये टुकड़े इक्यावन जगह पर गिरे, जो आज इक्यावन शक्तिपीठ हैं। विष्णु ने सोचा, जब तक शिव के पास सती का निर्जीव शरीर रहेगा, वह इसी तरह व्याकुल रहेंगे। विष्णु द्वारा सती के अंग काटने के बाद जब शिव ने पाया कि सती का शरीर शेष नहीं रहा, तब उन्हें विसंति का अनुभव हुआ। कहा जाता है जहाँ जहाँ सती के ये अंग धरती पर गिरे, वहाँ वहाँ शक्तिपीठ स्थापित हुई। बाद में शिव ने इन देवी के पार्थिव शरीर में तीर्थ शक्ति साधना की। प्रत्येक देवी तीर्थों में पूर्णागिरि सती के शरीर के नाभि के अंग के गिरने की वजह से उत्पन्न हुआ, इसीलिए इसे विशिष्ट उपासना स्थल कहा गया। देवी की नाभि भीमसुरी देवी जगन्नाथपुरी में स्थापित हुई। जनश्रुति है कि दशकों पूर्व देवी के परम उपासक कर्मकांडी और संस्कृत के विद्वान चंद्र तिवारी को स्वप्न मिला कि देवी ने आदेश दिया है, शारदा नदी के तट पर ऊंची पहाड़ी के मंदिरनुमा शिखर पर स्थित नाभि कुंड में मुझे स्थापित करो। स्वप्न में आए विवरण के संकेतों से वो पूर्णागिरि माता की विधिवत स्थापना करने को गए। कहा जाता है चंपावत के में चल शारदा नदी में स्नान कर नौ स्थापित देवी में नित्य पूजा अर्चना करते धीरे धीरे देवी के इस नए वास स्थान में भक्तों का आना जाना और माँ के चमत्कारों से महिमा बढ़ने लगी। दूर दूर से वैष्णवी देवी की कृपा से भक्त आने लगे और माँ के दर पर माथा टेकने लगे। श्री चंद तिवारी ने मंदिर में पूजा अर्चना का दायित्व पूर्णागिरि निवास अपने भक्तों को सौंप दिया। तब से एक वर्ष, हर एक वर्ष पांडे परिवार, दूसरे वर्ष तिवारी परिवार क्रम अनुसार पूजा पाठ कर रही हैं। फिर इस परिवारों ने आपसी सहमति से पूजा पाठ के दिन तय किए। मंदिर समिति का भी गठन किया गया, जिसके वर्तमान अध्यक्ष भी पंडित भुवन चंद्र पांडे ही हैं। पूर्णागिरि मंदिर के बारे में और भी जानकारी मिलती है। पूर्णागिरि मंदिर के समीप ही बेतिया कोटा ग्राम के समीप चौरासी गुफा है, जो मंदिर के एक कोस की दूरी पर गुम्बद वाला तांबे का मंदिर है, जिसे झूठा मंदिर कहा जाता है। इसकी कहानी है कि एक धन्ना सेठ ने माँ के दरबार में अपनी मनोकामना पूर्ण होने पर स्वर्ण निर्मित मंदिर बनाने का वादा किया। बाद में माँ की कृपा से उन्हें पुत्र रत्न प्राप्त हुआ, लेकिन उनके मन में लालच आ गया। उन्होंने तांबे का मंदिर बनाया, ना कि सोने का, लेकिन उस पर सोने का पानी चढ़वा दिया। वह आधी गली में ला रहे थे कि माँ रुष्ट हो गई। मुख्य मंदिर वहीं पर रह गया। मंदिर से एक कोस पहले थके हारे पल्लेदारों द्वारा ने जब विश्राम किया तो मंदिर वहीं पर रह गया। सेठ द्वारा बार बार कहने और वचन भंग के चलते माँ ने उनकी विनती ना सुनी, यानी मंदिर अस्वीकार कर दिया। आज भी वहाँ पर झूठे के मंदिर के नाम से ये मंदिर मौजूद है। आगे पूर्णागिरि धाम के निकट इस मंदिर को झूठा मंदिर कहा जाता है। वहीं टनकपुर के उत्तर की ओर शिव की प्राचीन पंचमुखी मूर्ति शिवलिंग स्थापित पंचमुखी महादेव का मंदिर है। यहाँ दर्शनार्थियों के लिए विश्राम हेतु अब तो धर्मशालाएं बहुत सी हैं। पूर्णागिरि मंदिर के चरणों में टनकपुर में शारदा नदी के तट पर सिद्धनाथ बाबा विराजते हैं। यहाँ अत्यंत रमणीक सुरम्य स्थल है, जहाँ सिद्धनाथ बाबा का प्राचीन मंदिर है। सामने गोपाल सीमा से घने जंगलों के बीच सिद्धनाथ का मंदिर अपने आप में, में मनमोहित करने वाला है। पूरा पूर्णागिरी माता के दर्शन करने के बाद सिद्ध बाबा के दर्शन करने से कहते हैं सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। माँ vaishno और सती का रूप ही है माँ पूर्णागिरी, और पूर्णागिरी के दर्शन करने से भक्तों की मनोकामना पूर्ण होती है। नवरात्रि में यहाँ भक्तों का तांता लगता है और कहते हैं पान सुपारी ध्वजा नारियल से माँ खुश होती हैं। जय मैया पूर्णागिरी। माँ पूर्णागिरी के इस वृत्तांत में इतना ही। आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। जय हिंद, जय भारत माता की। ऐसे अपडेट और दार्शनिक स्थल की जानकारी आपको मिलती रहेगी।